और अब बाद नोट बंदी की जिसने देश की जनता को बैंक्स की कतार पर लाकर खड़ा कर दिया है सरकार हर रोज समस्या के समधान के लिए नहीं नहीं खोशनाओं को ऐलान कर रही है ऐसे में आज यारी कि शनिवार के लिए एक बार फिर खास दिशानर्देश दिये गए है आज नहीं दिखेगी बैंक के बाहर लंबी लाई आज अपने ग्राहकों के लिए काम करेंगे बैंक हर बैंक में नहीं बतले जाएंगे नोट सीनियर सिटिजन को सरकार की छूट नोटबंदी के एलान के बाद बैंक को और एटियम के बाहर लगी लोगों की लंबी लंबी कातारे सरकार के लिए बड़ी मुसीबत बनी हुई है आज के लिए सरकार में कुछ नय फर्मान चारी किये हैं जिसमें बैंक करिमियों को रहा दी गई है वही कातारों में परिशान बुज़र को छोट आज बैंक सिर्फ अपने ग्राहकों को सिवा देगा यानि आपका अकाउंट जिस बैंक में हैं आप उसी बैंक से पैसे निकाल सकते हैं या बदलवा सकते हैं हाला कि ये नियम सिनियर स्टिजन पर लागू नहीं होगा वो कहीं पर भी जाकर पैसे बदलवा सकते हैं बैंक की आज नॉर्मल वर्किंग रहेगी और दूसरी सर्विसेस चालू रहेंगी साफ है सरकार के स्फर्मान के साथ ही उन बैंक करीमियों को भी एक दिन के रहत मिलेगी जो पिछले तेल हफ्तों से युद्ध स्टर पर काम कर रहे हैं इस दौरान बैंक कर भी अपने पैंडिंग कामों को निप्टा सकेंगे जिसके बाद कल यानी रविवार को बैंक बंद होगा अब बैंक आम जनता के लिए सुमवार को खुलेंगे सरकार के इस फैसले के बाद बैंकों के बाहर लाइन आपको नहीं मिलेगी ऐसे में आज आप ध्यान रखे की पैसे बदलवाने हैं तो सिर्फ उसी बैंक बेचाएं जहां आपका खाता हो इसके अलावा अगर आप कार्ड का इस्तिमाल करते हैं तो एटियम और पेट्रोल पंपर आसानी से जाकर पैसे निकाल सकते हैं आज तक भी रोख हम रुखेंगे एक छोटे सब्रेक के लिए अब बने रहे हमारे साथ देखते रहें आज तक